आखरी औरत कौन थी? उसके साथ क्यों ऐसी दरिंदगी दिखाई गई थी? उसके ना सिर्फ सपने जला कर राक कर दिये गए थे बलकि उससे जीने का हग भी छीन लिया गया था शार्फ यह क्या चल रहा है यहां पर यार यह हमेशा गलट टाइम पर टपकती है फोड़ी तेर बाद नहीं आ सकती थी? यह मेरा कर है पती हो तुम मेरे तुम इस शरम नहीं किसी और ओरत के साथ यह कोई और ओरत नहीं है मेरा नाम है इसका प्यार करता हूँ मैं इससे समझी? और तुमारे भला ही जाती हो तो निकलो यहां से मैं नहीं जाओंगी फत्नी हूँ मैं तुमारी अगर यहां से कोई जाएगी तो यह जाएगी ख़वर दौर मेरे फत्नी बार निकालोगी उसनी बार में उसे घर ले आओंगा अगर जाना है तो तुम जाओ डिवोस पेपर दिये है स्राइन करो और निकलो मीरा मीरा जी जै जी ताई को एक चांस तो देखकर देखिए अब जानते हैं ताई आपसे कितना प्यार करती कितनी चिंता करती है आपकी मैंने कब यह बोला है तुम्हे? तुम्हे अपने मारिज लेफ में क्या करना चीए? क्या नहीं करना चीए? क्यों कि अन दे रहे हो मुझे इतना? और इतना ही दुख हो रहा है उसका तो उसे समझा दो डिवोस दे दे अपना और मेरा जिना हरम कर रही है वो आर्थी, आर्थी, तुम रुको, मैं देखती लुग, प्लीज, अब तुम मठ शुरू हो जाना, देखोशे हमभाओ, मैं समझ रहा हूँ, लेकिन थोड़ा थंडे दिमाग से सोचो, और ऐसा कोई रास्ता निकालो जिससे आर्थी को कोई तकलीफ नहों, यह बतो आपको भी अभी, हाओ, दिन रात उसको ऐसे रुलाना कोई सही बात तो नहीं है, कुछ महीनों की बात है, डिवोस हो जाएगा, मैं समझाओंगा उसे, वरोसा है ना मुझे, फिर अपने अपने रास्ते में, हाँ? एक तुम हो, और एक वो आरती है, अपने पती से कितना प्यार करती है, अपने शादी बचाने के लिए दिन रात रोती रहती है, और वो कमी ना, एक घटिया औरत के लिए, उसे दुख देता रहता है, कभी अपनी बीवी के बारे में भी सोचा है इस तरीके से? हाँ, हमेश सोचता हूँ, कि उसे कितनी शर्म आती होगी, कि उसकी शादी एक काने से होई है, यह, इस आपको देखकर शर्म आती है ना, अपने आपको मेरी बीवी बोलने में, हाँ, उजे बहुत अच्छे से याद है, जब मैं रिश्टे के लिए तो मैं देखने आया था, आई, तो कि उसकाने से शादी करूँ, वागल होगी है, क्या पकवसकर यह तो, कास निकर रही हूँ, मैं सज बता रही हो, तिया, इंसाम को उसके चेहरे से नहीं परखना चीर, उसका बर्ताव तो देखाई, प्लीज, तिया मुझे बात बता, अगर आज कोई अक्सिडेंट होजए, मेरी या तेरी जीजाजी की आख चलीजए, तो हमके एक दूसरी को शोर देगे, नहीं ना, अच्छा इंसान है, अच्छा कमाता है, तुझे खुष्छ रखेगा, इससे क्या चाहिए तुझे इसादावर, शरीफ है वो, हाँ पात है कितना शरीफ है वो, श्ष्ष्ष्ष् कि तुमने मुझ से, मुझे लगा था कि आरती के कुछ गुन, कुछ गुन तो होंगे तुमने, लेकिन मैं गलत था, कड़े तो जिन्दा है, एम्बूलेंच को फोन गरो, सर्, तुमने उसे चाको से मारा? घर कब तक आओगे? मता नहीं इसलिए पोच्रियों कि दारू पीकर आओगे तो घर पे खाना खाओगे या बार से खाकर आओगे? तुनो पनी जबान ना? किसका है? ऐसे ही रॉंग नंबर है. अब तेरा यार विने भी रॉंग नंबर की लिस्ट में आ गया? तुझे क्या लगता है? मुझे नहीं पता कि तेरा इसे चक्कर चल रहा है. मू मार की फिरकी उसके साथ. हाँ चल रहा है चक्कर. तो! तुमसे लाग गुना ज्यादा अच्छा है विने. एक मिनिट. यह तो ले जाना ही भूलकर. पहन कर जाओ. परना लोग डर जाएंगे. हालो, विने? विने, तुम जल्दी से घार आजाओ. मुझे तुमसे बहुत जरूरी बात करनी है. मनोज को हमारे बारे में सब कुछ पता चल गया है. हाँ. अच्छा, विने, तुम आप. तुम, तुम फिर से यहां गई? देखो, मैंने तुम्हें कहा था. मुझे तुम्हारी किसी बात पर भरोसा नहीं है. जाओ यहां से. इस बार तुमको भरोसा करना पड़ेगा. क्योंकि मैं पूरे सबूत के साथ है. यह देख लो. क्योंकि मैं। पंग अंग गखें। अने भेज पुझे है। यह। यह, मुझे बता है तुन शाले लोक्त हो जिया का यार बेन ना ना अब यह मते तुम बहार नी करल ला दिया एदिया ये बागगी क्या अपने यार के साथ? प्रेक्ता बागगी प्रेक जल्ले कि ये इस रखागगी क्या मेरे? दिया प्रेट्रोल की बद्बू अभी तक आरी है सह नहीं, बोड़ी भी बहुत बुरी तरह से चल चुकी है चेहरा भी साफ नहीं देख रहा है, आइडेंटिफाई करना काफी मुश्किल है कड़े, चेक करो जड़े क्या हुआ था? सर, सर जब मैं घर आया तो मैंने इस विंडो से देखा कि बोड़ी चल रही है, सर सर, तब तक चरा पूवी तरह नहीं चला था तुम यकिन के साथ कह सकते हो कि ये तुम्हारी वि-वी जी है और यकिन से कह सकता है क्योंकि उस समय मैंने थोड़ी पी रखती थी, सर और मेरी एक आग भी खराब है पर सर दूसरी हाग से परपल साम देखता है कि यकीन से नहीं कह सकता सर तुम जब आये तब उसका चेहा आधा जला हुआ इसका मतलब तुमारे आने से कुछ देर पहले उसको जलाया गया तुम्हें किसी के आवाज सुन या किसी को जाते हो देखा हाँ सर, आचर एक आवाज से उननी दी सर तुम्हें से मैं पर लगा कि ऐसे ही कोई आवाज होगी लेकि भी मुझे पक्का ही अकीन है सर कि वहीत है जिसने जिसने भीया को मार के जला दिया है सर वहीत है सर कर दिए खर चिरिके शर्ट शर्ट वोर्मीजिकी टीम कुबूला यहर के आस पास के एवेदेंश करेक्कर पर अठेक्ट को पोस्मार्टिम ली बर्ष्ट और यह दिया और मनोर्ष इनके फैमिले के देटिल्स निकालो थिकले जाए तिक एच्छा हुए अज़ा ना एक दा सांकित लखे कहलता में पोलिस ओफिसर है तीक ठीक हो कर तो कर दो ठीव देफ़ चल सर मनुष के पड़क्सन से बात किया है सर उनका कहना है कि कल दोपैर के बाद दिया को किसी ने नहीं देखा इन दोनों की शादी हुए दो साल हो चुक हैं और ये मनोज छोटा-मोटा बिल्डर है अच्छा-कासा कमा लेता है सर लेकिन दोनों के पारिवारी कृष्टे सही नहीं है दोनों मिया बीबी के बीच में काफी लडाई होती है सर इतनी लडाई की आवाजे पडूसियों तक को सनाई देती अरे उसमें क्या नहीं बात है मैं भी आभी वही कर रहा था कुछ नहीं चीज़ बता सर वो दिया की बैन आर्ती के बारे में एक इंटरेस्टिंग बात है एक साल पहले मनोज ने आर्ती के उपर Attempt to Murder का चारज लगाए था यह केस में नहीं handle गिया थाथ सर मामला कोट तक गया थह कोट में आर्ती के उपर Attempt to Rape का भी चारज लगाया लेकिन सर ये रेप साबित नहीं हो पाया डिफेंस में Manoj का ये कहना था कि आर्ती ने ये सब जान बुच कर किया और सर फैमिली के नाम पर दिया और आर्ती की मा सावित्री है और एक चोटा भाई अंकित है अरी Manoj की फैमिली में? सर मनोज की फैलिटी में सिरफ दिया है मनोज अनाथ है अच्छा मनोज की घर में कुछ मिला मटर वेपन, फिंगर प्रिंट्स सर हमारी फॉरंसीक टीम ने सभी जगा अच्छे सा जाच पड़ताल किया है लेकिन सर कोई मटर वेपन तो नहीं मिला अलेकिन फिंगर्पिंट के नाम पर घर में मनोज और दिया के ही फिंगर्पिंट अलेकिन किच्छान और बाथरूम में कुछ लंबे बाल मिले और वो सकता है कि वो बाल दिया के ही और घर के बाहर ब्लट सेंपल्स भी मिला मैंने दोनों सेंपल्स को DNA टेस्टिंग के लिए भेज़ दिया अब सर्ड़ डिया विपोर्ट आने के बाद एक अन्फर्म हो जाएगा कि वाड़ी दिया की है उसके माँ को इंफर्म किया है? ये सर्ड नए मेरी दिया नहीं बर सकती मुझे चड़के लेज़ देखती दिया देखे आपके दुख में हम सामील है आपके साथ जो कुछ भी हुआ बहुत बुरा हुआ वैसे देखा जाए तो यह वक्त नहीं है सवाल पूछने का लेकिन कुछ सवालों के जवाब चाहिए हमें दिया को कौन मार सकता है अब किसके ओपर शक क्योंकि दिया के पति मनोज ने काहा था कि उन्होंने किसी को देखा था वहां उस वक्त जूर बोल रहा है वो उसी में मारे मेरी ताई को ये क्या बक्वास कर रहा है तू पागल हो गया बक्वास नहीं कर रहा, सच कह रहा हूं मैं हम तिनों भाई बैन एक दूसरे के बहुत करीब थे एक दूसरे से कभी कोछ नहीं चिपाते थे सारी बाते शेयर करते थे अब दिया था ही, परिशान रहती थी, रोती रहती थी और मुझे बताती थी, कि वो हमेशा उन से लड़ते जगड़ते रहते चलाफ पीकर उन्हें मारते भी हैं, और तो और उन्हें ये भी लगता था कि मनो जीजा जी की आतिताई के साथ सबरदस्ती वाली बात भी सच है, और तबसे उनमे जगड़े शुरू होए थे और मनो जीजा जी ने तो कई बार उन्हें जांसे मारने की धंकी भी दी थी सर, मैंने दिया को नहीं मारा है, सर, प्लीज मेरी बात का येकिन कीजिए तुने धंकी दी थी ना? सर धंकी दी थी, लेकिन उसर मैं में गुस्से में था, सर तु इस मरडर में प्राइम सस्पेक्ट है तु दिया को मार सकता है इसकी तीन वजे एक, तु उसका पदी है, नंबर दो, तुम दोनों के बहुत ज़ड़े होते थे और नंबर तीन, और तुने बताया था कि जब दिया की बॉड़ी जल रही तु तब वहान तु गया था तो इसकी गवाही देने वाला कोई गवा नहीं सर, मैं कसम का के कह रहा हूँ, मैंने ऐसा कुछ नहीं किया मैं तो खुद परिशान था, सर, इस शादी से पूरी फैमली ने मिलके धोका दिया था और सर, दिया मुझसे कोई प्यार भ्यार नहीं करती थी पैसो के लिए शादी की थी उसने मुझसे शादी से पहले उसका किसी विने नाम के अदमी के साथ अफैर चल रहा था और अभी तीन-चार मैने पहले वापस उसका उसका उससे अफैर शुरू हो गया था तेरो केसे बता? सर कल जब मैं ओफिस जा रहा था तो विने का फोन आया मैंने दिया कोई पूछा तो उसने मुझे खुद बताया की हाँ चल रहा है चककर तो? तुमसे लाग गुना ज्यादा अच्छा है विने यह जो थी वाजी समझे तु क्या बोल रहा है तेरी एक गवाई तेरे खिलाब जा रही है और इसी वज़े से तुने दिया का मरडर की सर मैं आपको सच बता रहू हूँ के रलक जहुनजात मैं सच बोल रहू है मैं सच बोल रहू है मैं सच बोल रहू हाँ Ma'am Ma'am I am missing company शाम देश पंडी आप आप मुझे कैसे जनते हो बेटो या के माँ के घर में तुमारा फोटो दिखा था सब कुछ बता है उनों इन तुमारे बारे तो दिया का मॉर्डर तुमने किया है यह क्या बोब रहाएं मैं दिया का मॉर्डर क्यों करूँ का और हां यहां में दिया के लिए नहीं, आर्थी की मिसिंग कम्रेंट लिखवाने आए आर्थी कैसे कायब हो सकती है, वो तो मनोच के आइटेम टू मर्डर की इसमें अंदर है दो दिन पहले ही पेरॉल पे बाहर आई थी वो और वो बात मुझे आज पता चल रही है जब मैं उसे मिलने जेल पहुंचा कमाल है, तुमारी बीवी जेल से बहार आई और तुमारे पास नहीं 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 और यह पूछने के लिए मैंने अंकित को फोन किया लेकिन उसने फोन नहीं उठाया गरा तुमारी बीवी कहा है पूछने के लिए तुमने साले को फोन किया और उसने बता है नहीं तुमारी बंती नहीं किया तुमारे बीवी के साथ सर इसे कोई बात नहीं है आरती के पास फोन नहीं था और अंकित और आरती बहुत ख्लोज है तो मैंने सोचा कि अंकित को पता होगा आरती कहा है दिया को क्योंने फोन किया तुमने दिया से भी ने बनती दुमारी पनोज के वज़र से आरती दिया को कुछ जादा पसंद नहीं करती थी और इस जान लेवा हमले के बाद तो कुछ और भी कुछी दिन पहले अंकित और दिया में बहुत बड़ा जगड़ा हुआ किस बात में मुझे पता ने तो मैंने सोचा कि अंकित है जो शायद मुझे बता सकेगा के आरती कहा है तुपती, आरती की मिसिंग कमडेल लिखवाया हुआ आरती की सारे इंटेल्स लिजे न बहार तो कि अब देख लेगे सर मैं तब भी साज बोल रहा था और आज भी साज बोल रहा हूँ हम तीनों भाई बैन एक दुसरे से करीब थे तुमने ये तो बात बताई उस दिन की तुम करीब थे लेकिन इजगड़े वाली बात ने बताई थी क्योंकि मैं ये नहीं चाहता था कि आपके सामने ताई की इमेज खराब हो तुमारी इमेज खराब हो कि तुछलेगा किस बात से जगड़े होती थे? सर वो ये घर बेचना चाहती थी उन्हें बस अपना हिस्सा चाहिए था उन्हें हमारी कोई चिंता ही नहीं थी दिया को इतने पैसों की जरुवत थी कि वो अपना ही घर बेचना चाहती थी पता नहीं हो सकता है वो रोज के लड़ाई जगड़े से मार्पिट से थंग आ गई हो और नए सीरे से अपने जिंदगी की शुरुवात करना चाहती हो तुम कुछ बताना चाहती हो यह क्या बताओ साब मुझे उसके पार में जो कुछ पता चलता इसी से पता चलता था वो कहां मुझे कुछ बता कर जाती थी लेकिन आर्थी आर्थी का और उसका सबब बहुत ही अलग था लेकिन आर्थी की जिंदेगी देखो उस मनोज के मज़े से वो पूरी जिंदेगी जेल में है आर्थी जेल में नहीं है बाहर है पेरोल में घर क्यों नहीं आई और फोन भी नहीं किया अंकित, तुझे कुछ पता है? नहीं आई इसे भी नहीं पता फोन भीने के और घर भी नहीं आई वो फिर साफ मेरी बेटी कहा है कहा है मेरी बेटी? बोलिये ना शिरके, अजीब बात है न एक ही फैमिली की दो बहन है दोनों के शादी को लेके प्रॉबलिम है उनमें से एक बहन गायव है और एक शायद मर चुकी है बड़ी बहन आरती ने छोटी बहन दिया के पती मनोच के उपर जाननेवा हमला किया और उसके उपर रेप का इल्जाम लगा है ये बात दिया को पता है लेकिन फिर भी उसने आरती को कोर्ट में बचाने की कोशिश नहीं की जिस दिन आरती पैरोल पे बाहर आई उसी दिन दिया का मरडर हुआ या वो गायव हो गए और आरती पैरोल पे बाहर आई ये किसी को पता नहीं तो क्या आरती को पता है, दिया का मर्डर हुआ है? Sir. Sir, मैंने मनोज के यहां दो मेने पहले तक उसकी एक सेकेटरी निकी जो उसके यहां काम करती थी, उससे बाचित किये. उसने बताया कि मनोज की रेपुटेशन कुछ खास नहीं थी. मैडम, मनोज कुलकंड़ी बहुत घटिया आदमी है. उन लड़कियों को ऐसी नजर से देखता है कि अभी खा जाएगा. और उसने मेरे साथ एक बार नहीं, कई बार गलत हरकत करने की कोशिश की है. कॉलिटी सप्लायर से पूछो की उनका कोटिशन भी तर क्यों नहीं आया है. और वो शिंडे को पूछो की वो शिवाजी नगरवाली साइट पे माल पहुंचा की नहीं भी तर. सुर, ये डॉकर में उसको साइन पर देजिए. इतना फिट कैसे रह लेती हो तुम? कुछ टिप्स हमें भी दो की रटकें हमारी तरफ भी पलट-पलट कर देखें. देखो जरा. क्या कमाल का फिगर है तुमारा? सर! देखी, सर में पाप जाए. जब उसने पहली बार में साथ घटिया हरकत की, तो मैं शॉक थी. कि मैं क्या करूँ? और जब यह बात में ने उसकी बीबी को बताई तो उसने यकीन नहीं किया. और जब सेकंड टाइम उसको ये वीडियो दिखाई तब उसको यकीन हुआ कि उसका पती कितना कमीना आत्मी है. यहरी को वीडियो. ये वीडियो तुमने दिया को कब दिखाए थी? डेट याद है? माडम, 14 जून सुबा इसका मतलब 14 जून को निकी ने दिया को एंवीडियो दिखाई और उसी रात दिया का मुड़र हुआ मतलब मनोज के खिलाब हमारे पास और एक इविदेंस है दिया का मुड़र मनोज ही कर सकता सर, दिया की पोस्ट मॉड़र रिपोर्ट आ गई है सर, रिपोर्ट के मताबिक उसकी मौत 14 जून की राग आठ बजे से दस बजे की बीच में हुई है बाडी पर चार वार वार किया गया था सर उसके बाद उसके बाडी को पेट्रोल दाल के जला दिया गए जिसकी स्मेल हम वहां जाने तक थी राइट सर, फारंसिक रिपोर्ट भी आ गई रिपोर्ट के मताबिक घर के कीचन और बात्रूम में जो बाल मिले थे उसका डियने बॉडी से केवल 50% ही मैच करता है और सर, घर में जो दिया की मेडिकल रिपोर्ट मिली थी उसका ब्लड ग्रूप घर के बाहर जो ब्लड मिला था उससे मैच नहीं करता है उल्टा सर्फ जो आरती की मेडिकल रिपोर्ट हमने जेल से मगाई थी उसका ब्लड ग्रूप घर के बाहर जो ब्लड मिला था उससे मैच करता है मतलब शिर्की एक फैमिले में तीन ओरती थी जिसमें से एक जिन्दा है, एक गाइब है, एक मर चुकी है और दिया के घर में जो हमें बाल मिले वो बाडी से सिर्फ 50% नाच होते हैं शिर्की हम गलत हैं मर्डर आरती का हुआ है दिया का नहीं जिस बात में पुलिस के भी होश उड़ा दिये थे वो ये थी के मरने वाली औरत दिया नहीं बलकि आरती थी पर सवाल ये था कि आखिर आरती इतनी रात को दिया के घर क्यों गई थी और उसे किस ने और क्यों मारा क्या मनोच ने आरती का मरडर किया था क्योंकि आर्थी ने मनोच पर चाकू से वार किया था दूसरा सवाल ये था कि दिया आखिर थी कहां अपने बॉइफ्रेंड विने कुलकर्णी के साथ कहीं गायब थी सही सलामत थी या फिर उसके साथ भी कोई अन्होनी हुई थी सर खबर मिली है कि विने कुलकंडी दिया के चार मेने के बच्चे को अबॉट कराने के लिए नौजीवन क्लिनिक पहुचा है वह क्लिनिक में उसने अपना अधार काट जमा किया था वही से में इंफरमेशन मिली यह सर और सर यह विने भी चार दिन से गायब दिया अंदर जाए यह गपराओ मत मैं हूना तुम्हारे साथ देखना अब हमें इखने से भगवान भी ने रो सकता है टेंशन मतले जाओ मैं हूँ यह जिसका मतलब एक कन्फरम है कि यह दिया विने के साथ है राइट सर जेल अथार्टी से पता चला है कि परोल मिलने के बाद आरती ने अपने पती शाम देश पांडे को फोड़ किया और कहा कि वो दो घंटी में पहुंच आईगी और सर परोल का पोरा इंतजाम किसी और ने कि दिया नहीं करवाया था और उसमें इसके लिए वकील नितिन बर्तक को अपउइंट किया था जो कि इसी केस में मनोच का भी वकील था चेर के दिया और विने के लिए बोलो जारी करो और उस वकील को बुला कोई शाम का वर्ट फिक होती है ना आरती की फुष्टाज करते सर मुष में यकिन कीजी मैं सच बोल रहा हूँ शाओदा जोनको आरती का कोई फोन नहीं है चाहे तो आप मेरा फोन चेक करे सते हैं मैं तो आप से सब मैं से बायर मी यह पाया कि आरती का मर्डर हो चुका है वो मर चुकी है लैंड़न पर गया होगा है हाँ पता नहीं उसके घर फुटबोल मैच देखने गया था वही पर डिंगर किया और लेट नाइट गर पे आया है तो शायद दिंबर में कई भी फोन आया होगा तो होता नहीं शेया मैं वह वो ये कौन? ये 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 मेरा, मेरा मेरी असिस्टन्ट, मेरा बिजनेस है शादियों में, इवेंट्स में मैं इलेक्ट्रोनिक एक्विप्मेंट सप्लाई करता हूँ गर पे ये ओफिस है मेरा तो जिस दिन ये गायतुंडे गायकतुंडे ना हाँ गायतुंडे के पास गए थे तो आप तो गर पी थी ना मतलब ओफिस में सर दो पेर में तो मैं आफिस के काम से बाहर गई थी और रात को वापस आई कमाले ये गर को ओफिस कह रहे है आप उले ओफिस के काम से बाहर गई थी वास ओफिस ओवर्स क्या है नहीं मतलब दोपेर में आप काफिस की काम से बाहर गोई, वापस रात में आई, ओर टाइम कर रही थी, या नाइट शीप सर्व, वो शीर के तुमारा आड्रेस देना करता, और आप आप आफिस के काम से जा गई थी ना, वाकाब आड्रेस देना वाकाब तुमारा आड़ा थी, के यह चाहि कैपला यह थी, थैंकियो सर्ण, आगले देम शक्र जागा दना। आटीके सर्ण, शीर के, यह बात तो कंफर्म है, कि यह मेरा शाम के एसिस्टन ने उससे ज्यादा है, कि यह किस हमें जी तना इजी लग रहा था उतना इजी नहीं देख ये शाम के पास आर्थी को मारने का मोट्यू है और उसको बिल्कुल ने लग रहा था कि आर्थी को पैरोल मिलेगा वो सीधी घर चले आई और इसलिए मीरा के साथ बिंदास रह रहा था आर्थी जब घर गई तो मीरा को लेके उसका जगडा हुआ वो दिया कि घर जाने निकली शाम उसके पीछे गया और उसने आर्थी को मार गया सर, मनुझ भी तो हो सकता है कैसे? सर, हो सकता है कि पेरोग से निकलने के बाद आर्थी श्याम के घर न जाकर मनुझ के घर गई इस बाद का जवाब मागने की कोट में मनुझ ने उसके ऊपर जुटे इल्जाम क्यों लगाई और बुछसे में आधर, Manoj नो सका मदर कर दिया उसे पैसे तो चाहिए थे तो एक वारिस कम होने की वज़े से उसे पैसे का शेयर जादा मिलता इसलिए जब आरती उसके पास पहुंची तो उसने आरती को मार दिया यह मीरा, शाम की सो-कोर्ड एसिस्टंट इसके पास भी मोट्यू है उसे लगा होगा कि जब आरती घर वापस आ जाएगी तो शाम मीरा को घर से बाहर निकाल देगा और इसी वज़े से उसने आरती को मारा हो सर मुझे ऐसा लग रहा है कि मैंने मीरा को कहीं देखा है कहां देखा है यह याद नहीं आरा सर इस्क्यूस में दिया का कुछ पता चला नहीं सर लो चाई पिलो अरे तुम्हों नहीं हो अर्वालो की याद आ रहे है मिने ताही मैंने सुच़एदा ताही को जिर से आजाद करवाओंगी उस मनोच को उसके किये कि सुसा दिरवाओंगी ताही को ताही को सर सर ये शाम के सिस्टिन मीरा के साई है जिसका अस्तियलाम शबनम है सर इसका काम पैसे वाले लोगों को फसा के उनके वीडियो बनाना और फिर उसे ब्लैक मिल कर सर उन्हीं पैसे वालों मेंसे एक ने इसकी कम्प्लेइन भी की पर पुलिस कारवाई नहीं हो सके को कि वह पेले गुजर गया इसलिए अभी तक खुला गुम रही है गुट वरक तुरुपती मीरा और शबनम इसके कॉल डेटिल सर अर मोबैल लोकेशन निकलवा और मरडर के वक्ति ये कहां थी पता करें सर अड़ोकेट निदिन वरतक आपको मिलने आए मेजो उन पर सर मनुझ गिरा हुआ इंसान है ये बात सहज है कि मनुझ ने आरती पर रेप करने की कोशिश की थी जिसके डिफेंस में आरती ने उसको चाकू से वार किया था तुम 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 जब रोती हो ना तुम जब रोती हो ना तुम जब रोती हो ना तुम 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 तु मनोज, मैं भी उसे डिवस्स दे दूगा, मनोज छोड़ो हम दोनों शादी कर लेंगे शादी कर लेंगे सब तुर्टी को जाएगा मनोज, मैं तभी रोने नहीं दूगा मैं चाहर करें आर्थी आर्थी और यह बात में नहीं कह रहा हूँ कर दूं केस हारना को नचा б경ा लिटा आर्थी ने मेरा काम हाशन किया था और इसे सब गए उस वक्त आर्थी और मनोज के आलावा घर में तोही नहीं था आर्थी ने यही कबूल किया की उसमें चापू से वार किया था मनोज अब आर्थी के पास निर्दोष होने का कोई सबूत भी ने था पर उसने गुना कबूल किया था तुम जैसा वकील हर इनोसेंट इंसान के खिलाफ अगर केस लड़ेगा ना तो उसको न्या मिलना मुश्किल हो जाएगा अर्दी को बार पेरोल पे लाने करा अड़क क्यों किया या हीरिया कब आई वापस अपको गिल्ड फील हुआ इंसान हो सकता है पर हुआ नहीं कुछ मैंने पहले दिया मेरे पास आई थी अच्छे डिवोर्स वकिल के बारे में पूछने के लिए वो मनोज से काफी तंग आ चुकी थी तो मैंने उसे एक अच्छे वकिल का नंबर भी दिया था तांक्यू वेलकम सर्ण मुझे अपसे कुछ पूछना था कुछ यह एक आरती ताया के साथ मनोज ने सच-मुछ में जबरदस्ति की थी या ताही ने गुस्से में आकर उसे चकु मारा था दिया उको में जूद नहीं बोल पाए आरती को में सच बोल रही थी इसने मुझे पूछा कि क्या आती को सजा से बचा सकते हैं? मैंने उसे कहा कि सजा से तो नहीं बचा सकता लेकिन पिरोल पर तो ज़रूर माहर निकाल सकता हो हक ट्रोल 14 जूल को आरती को रिहा कर दिया गया आप एब आवाज बंद गर प्रॉलना है तो सच बोल जूर बोलेगा ना not बोलने के लायक न र Nepरेकू तुन्हें आर्थी को मारा ना पाथ में चला तीया और हमको कुम्रा करने की कोशिश की कि टूरे दिया को चल तीड़ देखा तो पता था निया बीने के साथ भाग के गई है जब तक मुझे पता चला कि मुच्छे कलती हो गई है पहुत देर हो गेती सर्च किया है सर्च के मेरा की मुबाइल लोकेशन से इसके मताबिक उसने दिया के घर तब आरती का पिछा किया और सर्चा की गायताउंडी वाली स्चोरी को भी क्लॉस चेक किया सर शाम जूट बोल रहा है उस दिन शाम पांच बजे वो घर पे ही था उसे पास से रिसीव किया और साइन भी किया वे देख भाई ये शिर्के है ना इसके हाथ में खुजरी हो रही हो जब मारना शुरू करेगा ना तो उसको मैं भी ने रोक पाऊंगा शिर्के बग बापाईला नहीं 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 बतलाओं बतलाओं मैं तर बोलना पेरोल पे आरती छूटने के बाद सिधा घर पे आई थी तुम कौन है डार्लिंग यह तो मर्डरन है ना अच्छा तो तु जेल से छूट कर आई है या भाग कर अपना मूँ बंद रख मैं श्याम से मिल नहीं हूँ यह तेरा घर नहीं यह मेरा घर है और अब श्याम से तेरा कोई वास्ता नहीं है समझी इसलिए इसलिए इज़त से चली जाओ वाना धक्य म बेजाओ मेरा जीना हारम मत धरो भागी तो नहीं क्या मैं रखता है और अब करूंगी सिफ तुम्हारा नहीं इसका भी छोड़ूंगी नहीं मैं तुम दोनों को यह एसे चुप नहीं वैठेगी अब इसे चुप बिठाना पड़ेगा और इसका खेल तो मैं खतम करूंगी किया कर रह्य हो तुमरा मेरा मतलब मेरा ने अर्ती को मारा और उसको ज़ला दीया पता नहीं क्योंकि जब वह वापस आई तब उसने मुझे कहा ही के वो आर्ती को नहीं मार पाई ए तब लेकिन अब, जब मुझे पता चला के दिया का नहीं, आरती का मढर हुआ है, तब मुझे ऐसे लगा के मीरा मुझसे कई जूड मूर रही है। जिस दिन आप मेरे घर पे मुझसे और मीरा से सवाल करने आये थे, उसी दिन से मीरा अपने सामान के साथ गायव है। तुने और मेरा ने, दोनों ने मिल के आरती को मारा और उसको जलाया। नहीं सार, नहीं सार, करें ऐसे कुछ नहीं किया जड़ा। स suf Francisco, मेरा अपने सारे खुरियों को अनद करते हो एकिस को अनध करते हुआ। ऐके सार... इस्पेक्टर साब, अलो, मैं आपी के बास आ रहा था, एक्चुली मुझे कंप्लेंड लिखवा लिए सर, मेरे गर में दो बार चोरी हो गए, अच्छा कासा कैश गायर हो गया, प्लीज हेल्प किजी सर, आपका नाम, जी मेरा नाम हरेश लालवानी है, बिल्डर हो, पहली ब हो कि अच्छाकर को पालवानी जी, हमने सारे शीरी फुटिव फुटिज एविडेंस सब कलेट कर लिय था, आपके पैसों के Бारे में कोई भी इंफमेशन मिलेगी, तो आपको अपडेट कर देंगे, ठीक है? चलो. यह जो लड़का भी यहां से गया, यह आपका कौन लगता? और आपकी बेटी के साथ क्या कर रहा है? यह मेरी बेटी का मंगेतर है, क्यों क्या हुआ? नहीं कुछ नहीं है, वो इन्वेस्टिगेशन के लिए पूच्ताज करना पड़ता है, चलो. अब यह तो साबित हो चुका है, कि जो मर्डर हुआ और जो बॉड़ी जलाए गई, वो आर्ती थी, तुम नहीं. आर्ती को चार बार चाकु से मारा गया था. तर इसे पता था कि आर्ती परोल पर चुटने वाली है, यह उसे मिलकर ही निकलना चाहती थी, पर मनोच को हमारे बारे में पता चल गया तो मैं नहीं इसे कहा कि अभी चलते हैं बात में मिल लेंगे. सर, मैं उस दिन मरोच की मजए से ताइसे नहीं मिल पाई थी, और अब कभी मिल भी नहीं पाऊंगे. मैं उने जेल से आजाद करवना चाहती थी, मुझे नहीं पता था यह आजाद ही. मैं तुम्हें की जान ले लेगी. तुम्हें नहीं जिन्दगी शुरू करनी थी, तुम्हारो बस पैसे नहीं थी, नहीं थे ना? और तुम्हारे माने और अंकित ने तुम्हारा घर बेचने से मना कर दिया था. तुम्हें मांगे थे नहीं पैसे? प्रपानी दी, तोने क्या किया मिरे लिए? मैं अपने बारे में क्यो नहीं सोच यू? क्यो ना अपना हिस्सा मांगो? क्यो विने के साथ एक नहीं जिंदगी की शुरुवात ना करूं? और सिफ भाई नहीं नहीं माने भी मुझे करी गोटी सुनाई यह क्या लगा राख है, डिवोड्योस? अरे अपना नहीं तो हमारे बार में तो सोच अरे और कितना सोच वाई? तुमारे और ताई के क्याने पर मैंनो अस मनोथ शादी की ताकि इसका भावेश बन सके अब बन चुका ना भावेश इसका हाई अब तो मुझे अपनी जिनगी जीने दो हब तो मुझे वेणे के साथ जाने दो फिर तुझे उस वेणे का भूठथ सबरो गया? अरे जो तुझे दो वचक ता भाना तक नहीं देसकता उसके लिए तु इतने बड़े आतमी को ठुकरा नहीं तो अपने पैसे काला लच अपने पास रख मैं कम में गुझारा कर लोगी लेकिन उस नरक में अपस नहीं कि कम में कम में गुझारा कर लेगी न? फिर इस्सा क्यों चाहिए तुझे तुझेए हाय को फक्ड मांग रही हूँ, और हट अपना शादी कारा दी, सब कुछ दे दिया, और क्या चाहिए तुझे? शादी के नाम पर नप बेचा था आपने मुझे उसे? ताई, मैंने तब आप लोगों की मजबूरी समझी न? अब आप मेरी मजबूरी समझो अब आप ही लोग मुझे फिनाशली एमोशनली सपोर्ट नहीं करोगे तो आई में तूट जाओंगी लड़कियों को हिस्सा नहीं मिलता जो कुछ भी है अंकित का है, तेरा नहीं है तो अब तुम लोग भी कान खुल कर सुन लो मैं अपना हक लेकर रहूंगी क्या करेगी तो, क्या देख में तुझे बता रही हो, मेरी बात सुन ले, क्या करेगी तो बस करो तुम दोनो ताई, तुझे पैसे जाहिए ना मैं लागर दूगा, लेकिन तेरा आइसान में लोगा अरे सुन-सुन गे क्रान पग गए मेरे तेरे लेखिया, तेरे लेखिया कुछ दिनों बाद मुझे एक एजिंट का फोन आया कि अंकित घर बेच रहा चाहता है मुझे लगा मेरा दुख समझ रहा है फिर मनोच को मेरे और जिने के बार में पाता चलिए तो मैं घर चोड़कर भागना पड़ा उसके बाद मेरे ताय के मर्ड़र की ख़बर अग बार में पड़ी टीक ही, जा सकती तुम लो लेकिन जब तक केस चालो है शहर छोड़के बार नहीं जाना बुलाउंगा, आना पड़ेगा शिए बोलो शिर्के लेकियाओ उसको तुरुपकी सर्थ एक नया एंगल सामने है शायद पूराना है लालवानी के घर से शिर्के को कुछ इंटरस्टिंग हाथ लगा सर्थ सर्थ आप कहना क्या चाते हो मैंने खुद के घर में चोरी की बिल्कुल सही अंदाज निकला आपका हमने आपके घर के CC TV पुटे चेक किया ऐसा बदा चला कि आपके घर में सिर्फ आप और आपके पापा क्या लाओ वही नहीं तो पापा अपने खुद के पैसे की चोरी क्यों करेंगे कुछ लाजिक नहीं ना बनता तो कौन कर सकता है वो… सर्ण वो… बोले बोले, सभ्याज बोलु वो चोरी मैंने किये, सर पर सर खुद के लिए नहीं अंकेत की हेल्फ करने के लिए की थी क्यों? सर वो अंकित को कोई किसी वीडियो के लिए प्लैकमिल कर रहा है कौन सा वीडियो सर मुझे नहीं पता कौन सा वीडियो अंकित नहीं भॉत रोता था भौत परेशान था तो बस तर उसको हेलप करने के लिए मैंने पापा के पैसों में सिर्फ पहले 50,000 और बाद में एक लाख टुपे निकाल के दे दिया हरेश लालवानी के घर में चोरी करने वाला चोर पकड़ा गया जो कि खुद उसकी अपनी बेटी कंचन थी जो अपने मंगेतर अंकित को ब्लैक मेलिंग से बचाने के लिए अपने ही घर में चोरी कर रही थी सवाल ये था कि क्या वाकई कोई अंकित को ब्लैक मेल कर रहा था और अगर हाँ, तो क्यूँ और किस लिए अंकित और उसके ब्लैक मेलर का सच जानने के लिए फुलिस ने एक चाल चली जिसमें हरेश लालवानी ने भी उनका साथ दिया लालवानी के घर में मौझूद तमाम कैश को माक किया गया और उसे पाउडर लगाया गया और कंचन को भी इस बात की हिदायत दी गई कि वो इसकी खबर अंकित को ना लगने दे फिर जैसे ही अंकित ने कंचन से और पैसे माँगे कंचन ने फिर से पैसे चुरा कर अंकित को दिये और अंकित ने हर बार की तरह यही का कि उसे ये पैसे ब्लाक मेलर को देने हैं आखरी बार आखरी बार दे रहा इससे आगे मैं तुम्हें और पैसे दे नहीं सकता हूँ पैसे तु तुझे देने पड़ेंगे मैं जब-जब मांगूँगी तब-बेने पड़ेंगे इसलिए आगे के लिए सोच के रखना इससे आगे तु मांग ही नहीं पाएगी तो कि उससे पहले ही मैं तेरा खेल ख़तम कर दूँगा जाकू फेक वरना गोली बार दूगा फेक चाकू मैंने जान बूच कर दिया था एक कि बाद एक एजट से करवा दी थी था कि वो कोछ दिन तक तो चुप रहे हैं लेकिन मैंने आई के जाली दस्तकत करवा कर घर को गरिवी रखवा दिया था और उसके लिए खरीदार भी मिल गया था मैं बस हमारे घर को पेचकर खुद के लिए और प्रेक्षन के लिए एक नया फ्लाट खरीदना चाहता था लेकिन मुझे पता था कि दिया थाई के होते हुए ऐसा नहीं हो सकता लेकिन मुझे पूरा यकीन था आपका सीधा सीधा शक मनोजीजा जी पर ही जाएगा उस दिन जब मदिया थाई के घर पोचा तो भारी थी तो मैंने पीचे से जाकर उन्हें मार दिया था लेकिन बाद में भीजो पता चला कि वो दिया था यह नहीं आती था थी फिर एक बोटल में अपने बाइक से पेट और यह थी थी था अर्थी को मारने के लिए लेकिन मैंने देखा कि मेरा काम तो अंकित कर रहा है तो मैंने सोचा कि मैं अपने हाथ क्यों बंदे करूँ फिर मैंने अंकित का वीडियो बनाया और इसे ब्लैक मेल किया और इसके पस कोई चारा भी नहीं था तो मुझे पैसे देने के अलाबा और मेरे पस तो पैसे थे भी नहीं है इसलिए मैंने किसी जरा रोध होकर कंचन को मनाया कि वो उसके खुद के घर में चोरी करें और हाथ कुछ नहीं लगा शिरके अंकित के खिलाफ आर्थी का मर्डर और मीरा उर्फ शबनम के खिलाफ ब्लैक मेलिंग और सबूत छुपाने के जर्में चारशिक दाखिल गरूँ लेगे जो इनको आपको जील की और ले जाते हैं अब मैं आनूप सुनी आपसे विदा लेता हूँ फिर मुलाकात होगी क्राइम पेट्रोल सतर्क में एक और नए केस के साथ तब तक अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें सतर्क रहें सुरक्षित रहें और देखते रहें गराइम पेट्रोल सतर्क जे